हेलो स्टूडेंट्स, आज हम ग्रामर का देखेंगे, ग्रामर का प्रैक्टिस सेट। इसके पहले हमने फोर प्रैक्टिस सेट कर लिए हैं, आई थिंक हाँ फोर प्रैक्टिस सेट हमने कर लिए हैं ग्रामर के। आज हम पाँचवीं पाँचवीं प्रैक्टिस सेट करने जा रहे हैं ग्रामर का। ओके, सो अगर आपने अभी तक नहीं देखा है तो आप चैनल के प्लेलिस्ट में जाके ज़रूर चेकआउट कर लीजिएगा। Okay, so let's begin, start करते हैं। हमने उसमें 288 कर लिया था, आज हम उसके आगे से करेंगे 289 से। तो ये आपका क्वेश्चन चल रहा था स्पॉटिंग एरर का। ओके, सो यहीं से देखेंगे। तो फर्स्ट क्वेश्चन क्या है, few people know that the climate of Shimla is better than Srinagar. इसमें कौन सा एरर है? सो करेक्ट आंसर यहाँ पे हमारा क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हमारा हो जाएगा सी। इसमें सी पार्ट में एरर है। यहाँ पे आपका क्या एरर है देख लेते हैं। जब भी आपके दो देश, मतलब दो कंट्री या दो सिटी या कि मतलब दो कंट्री दो सिटी या उसकी किसी भी जगह की कंपैरिजन होती है, तो जिससे कंपैरिजन की जाती है और जिससे कंपैरिजन होती है, तो जिससे की जाती है उसके बाद हम क्या लगाते हैं, मतलब that of लगाते हैं। जब भी हम वहाँ पे, यहाँ पे क्या कह रहा है कि कुछ लोग जानते हैं जो शिमला की क्लाइमेट है वो श्रीनगर से क्या है, बेटर है। तो यहाँ पे शिमला और श्रीनगर के क्लाइमेट यानी कि क्लाइमेट का यहाँ पे कंपैरिजन किया जा रहा है। सो यहाँ पे क्या हो जाएगा, क्या मतलब दोनों की क्लाइमेट की कंपैरिजन हो रही है, तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, जब भी आपका ऐसा होता है तो हम that of लगाते हैं। क्या लगाते हैं, that of. अगर यहाँ पे ये सिंगुलर, अगर सिंगुलर है तो that of लगाते हैं, और अगर प्लूरल है तो those of लगाते हैं। मतलब जिससे कंपैरिजन हो रही है वो आपका प्लूरल है, तो वहाँ पे हम then के बाद क्या लगाएंगे, those of लगाएंगे। सो यहाँ पे यही इनकरेक्ट था, is better than that of Shimla. Okay, few people know that the climate of Shimla is better than that of Srinagar. जब भी दो देश दो सिटी की कंपैरिजन होती है जिससे हो रही है, उसके आगे हम then के बाद that of लगा देंगे। अगर वो मतलब अगर वो सिंगुलर में है तो, अगर वो प्लूरल है तो those of लगाएंगे। ओके, आगे बढ़ते हैं। I prevented him from beating the child, इसमें कौन सा एरर है? तो इसमें आपका आई प्रिवेंटेड हिम, प्रिवेंट के साथ हमेशा आपका क्या लगता है, प्रिवेंट हो गया, डिबार हो गया, डिजिस्ट हो गया, प्रोहिबिट हो गया, इन सब का मतलब होता है रोकना टोकना।
तो इन सब के साथ हम क्या लगाते हैं, फ्रॉम लगाते हैं। और फ्रॉम के बाद जब भी आपका आता है, यानी कि फ्रॉम क्या है, एक प्रेपोजिशन है, और प्रेपोजिशन के बाद आने वाला, प्रेपोजिशन के बाद आने वाला वर्ब किस में रहता है, आईएनजी में रहता है। तो यहाँ पे सब कुछ सही है, प्रिवेंट के बाद फ्रॉम भी आया है, फ्रॉम के बाद वर्ब तो आया है, आईएनजी में आया तो सही है। सो यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, डी। इसमें कोई एरर नहीं है, इस सेंटेंस में कोई भी एरर नहीं है। अगला देख लेते हैं। I will order for the book at once. यहाँ पे कह रहा है कि कौन सा एरर है, तो यहाँ पे आपका बी पार्ट में एरर है। देख लेते हैं क्या एरर है। जब भी आपका ऑर्डर, जब भी आपका order as a verb use होता है, कैसे, एज ए वर्ब, जैसे इस सेंटेंस में एज ए वर्ब यूज हुआ है, तो जब भी आपका ऑर्डर, ऑर्डर मिस होता है आदेश देना, जब भी ये एज ए वर्ब यूज होता है तो इसके साथ नो प्रेपोजिशन, और अगर ये एज ए नाउन यूज होता है तब इसके साथ कौन सी प्रेपोजिशन आती है, फॉर प्रेपोजिशन आता है। तो यहाँ पे हमारा, यहाँ पे जो ऑर्डर यूज हुआ है ये एज ए वर्ब यूज हुआ है। ओके, यहाँ पे एज ए वर्ब यूज किया है तो यहाँ पे प्रेपोजिशन की हमको ज़रूरत नहीं है। ठीक है, तो इसलिए यहाँ पे एरर था, यहाँ पे प्रेपोजिशन की ज़रूरत नहीं है। अगर order as a noun use होता है, जैसे इसका भी समझ लेते हैं कैसे ये यूज होगा, थोड़ा सा समझ लेते हैं। जैसे he gave an order, he gave an order for a cup of coffee. Okay, यहाँ पे लिख देंगे कप ऑफ कॉफ़ी। तो यहाँ पे देखिए गेव एन ऑर्डर, एन लगा है ना, एन आर्टिकल है, तो आर्टिकल के बाद क्या आता है, नाउन ही आता। तो यहाँ पे ऑर्डर जो है ये एज ए नाउन यूज हुआ है। जब एज ए नाउन यूज हुआ है तो उसके साथ आपका फॉर प्रेपोजिशन आया हुआ है। ओके, तो बस इतना ध्यान रखिएगा, जब भी order as a verb use होगा तो उसके साथ no preposition, as a noun use होगा तो फॉर प्रेपोजिशन आएगा। ओके, सो यहाँ पे हमारा करेक्ट आंसर क्या था, बी पार्ट में एरर था। क्यों एरर था ये भी हम देख लिए। आगे बढ़ते हैं। He sat in the shade of a tree, यहाँ पे कह रहा है कि कौन सा एरर है, तो इसमें कोई भी एरर नहीं है, ये सेंटेंस सही है। अगला देख लेते हैं, your fault does not admit of any excuse, तो इसमें भी आपका कोई एरर नहीं है। करेक्ट आंसर हमारा डी हो जाएगा। Okay, next, the flowers smell sweet, तो यहाँ पे भी आपका कोई भी एरर नहीं है। डी पार्ट है, यहाँ पे कोई भी एरर है। जब भी आपका स्मेल आ जाए, स्मेल आ जाए, एडमिट आ जाए, ये सारी चीज़ें आती हैं यहाँ पे, तो आपके वहाँ पे आपका एडजेक्टिव आता है। सो यहाँ पे भी कोई एरर नहीं है। ओके, अगला है as I have fever today so I can not attend the college, इसमें कौन सा एरर है देख लेते हैं।
यहाँ पे कह रहा है कि as I have fever today so I can not. जब भी आपका एज से स्टार्ट हो या फिर आपका एज एज मतलब यहाँ पे क्योंकि काम, क्योंकि का मतलब क्योंकि का काम करता है एज। जब भी आपका एज इस एज से स्टार्ट हो या बिकॉज से स्टार्ट हो, बिकॉज मतलब भी होता है क्योंकि। वन मिनट, थोड़ा सा यहाँ पे समझ लेते हैं। जब भी आपका एज आए, बिकॉज आए, ठीक है, और आपका फॉर आए, फॉर मतलब भी होता है क्योंकि, ओके, या फिर आपका सिंस आए, सिंस भी निकालता है क्योंकि की मीनिंग, ओके। तो एज, बिकॉज, फॉर, सिंस, ये चारों में से कोई भी स्टार्ट, स्टार्टिंग से ही कंजंक्शन लग गया तो डबल कंजंक्शन यहाँ पे लगाने की ज़रूरत नहीं है। इसका मतलब ही हो गया क्योंकि। सो यहाँ पे आपका स्टार्टिंग में ही एज लगा हुआ है, चूँकि क्या था, आज मुझे बुखार था, मैं कॉलेज नहीं जा सका। सो यहाँ पे हमको कॉमा लगा देना चाहिए, सो का यहाँ पे लगाने की ज़रूरत नहीं है, ओके। यहाँ पे डबल डबल कंजंक्शन लगाने की ज़रूरत नहीं है, सो इसलिए यहाँ पे गलती थी, ओके। आगे चलते हैं। इसमें सी पार्ट में ही एरर था, यहाँ पे सो नहीं आना चाहिए था। अगला क्वेश्चन है, you need not to worry. यहाँ पे हम क्या पढ़े थे कि जब भी आपका नीड आ जाए, थोड़ा सा समझेंगे यहाँ पे भी, जब भी हम, जब भी आपका नीड आ जाए, डेयर आ जाए, डेयर आ जाए आपका, लेट आ जाए, लेट आ जाए, बिड आ जाए, बी आई डी, बिड आ जाए, या फिर आपका वर्ब आ जाए, मेक आ जाए, ओके, मेक आ जाए, या नोटिस आ जाए, <clears throat> जितना दिमाग में आ रहा उतना समझा दे रहे हैं, नोटिस आ जाए, या फिर सी आ जाए, S E double E C, या फिर आपका दैन आ जाए, T H E N, etcetera, okay. तो जब भी आपका नीड आ जाए, डेयर आ जाए, लेट आ जाए, bid, make, notice, see, then, etcetera, या फिर वॉच आ जाए, ठीक है, वॉच। तो जब भी आपका एज ए वर्ब ये लोग, जब ये, जब भी आपकी सेंटेंस में वर्ब बन के आते हैं ना, तो इनके बाद हमेशा बेयर इन्फिनेटिव आता है। बेयर इन्फिनेटिव क्या होता है? बेयर इन्फिनेटिव होता है, बेयर इन्फिनेटिव होता है यानी कि बिना टू के वर्ब। जैसे हम ये इन्फिनेटिव हो गया, टू प्लस वर्ब, इसको कहते हैं इन्फिनेटिव। तो यहाँ पे बेयर इन्फिनिटिव यानी कि बिना टू का, सिर्फ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आएगी, टू नहीं आएगा। जब भी ये सारे वर्ब आते हैं आपके सेंटेंस में तो इसके साथ हमेशा वर्ब तो आती है बट सिर्फ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आएगी, टू नहीं आएगा। तो यहाँ पे देखिए सेंटेंस में बी पार्ट में ही एरर है, यहाँ पे सेंटेंस में नीड आया हुआ है, है ना, तो नीड आया हुआ है तो यहाँ पे टू लगाने की ज़रूरत नहीं है। तो यू नीड नॉट वरी, सिर्फ आपका जो वर्ब आएगा सिर्फ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आएगी, टू नहीं आएगा। जितने भी वर्ब अभी हमने पढ़े हैं, ये वर्ब अगर सेंटेंस में आते हैं तो इनके बाद बेयर इन्फिनेटिव आता है। बेयर इन्फिनेटिव मतलब बिना टू के वर्ब आता है। तो यहाँ पे वरी है, बिना टू के आएगा, ओके।
अगला क्वेश्चन है, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा? तो यहाँ पे अगला क्वेश्चन है, he is laid down with fever. यहाँ पे हमारा किस पार्ट में एरर है? सो यहाँ पे बी पार्ट में एरर है, मतलब उसी क्या है, बुखार है, बुखार से क्या है, लेट डाउन। यहाँ पे लेट डाउन नहीं होगा तो क्या होगा, लेड अप होगा। Laid up, laid up means क्या होता है, सफरिंग फ्रॉम, मतलब बुखार से पीड़ित, suffering from. Okay, laid up मतलब होता है सफरिंग फ्रॉम। तो यहाँ पे लेट डाउन नहीं होगा बल्कि इसकी जगह पे क्या हो जाएगा, लेड अप होगा। ओके, आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, it is not I who is in love with you. तो यहाँ पे किस पार्ट में एरर है? तो यहाँ पे भी आपका बी पार्ट में ही एरर है। बी पार्ट में क्या एरर है देख लेते हैं। इट इज़ आई, यहाँ पे आई है और यहाँ पे हु है। हु क्या है, एक रिलेटिव प्रोनाउन है। क्या है, एक रिलेटिव प्रोनाउन है। और रिलेटिव प्रोनाउन का रूल है कि रिलेटिव प्रोनाउन जब भी आपका आता है तो उसके पहले जो भी आपका सब्जेक्ट यानी कि जो भी आपका नाउन या प्रोनाउन हो उसके अकॉर्डिंग हम अपनी वर्ब को रखते हैं। तो यहाँ पे रिलेटिव प्रोनाउन आया है तो इसके पहले आपका नाउन या प्रोनाउन क्या आया है, प्रोनाउन आई आया, तो इसके अकॉर्डिंग हम अपनी वर्ब रखेंगे। तो आई के अकॉर्डिंग हम अपनी वर्ब रखेंगे तो क्या आएगा, एम आएगा। तो यहाँ पे इज नहीं होगा बल्कि क्या होगा, आई के अकॉर्डिंग हम रखेंगे अपनी वर्ब तो एम आएगा। ओके, तो यहाँ पे ये एरर थी। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है, I asked him where did he lived. यहाँ पे किस पार्ट में एरर है? सो करेक्ट आंसर यहाँ पे हमारा क्या हो जाएगा, यहाँ पे भी आपके बी पार्ट में ही एरर मिलेगी क्योंकि ये आपका आई आस्क्ड हिम यानी कि आपका इनडायरेक्ट नरेशन है, ये नरेशन का क्वेश्चन है और इनडायरेक्ट है। तो यहाँ पे आस्क्ड हिम वेयर क्या हो जाता है, एज ए कंजंक्शन। यहाँ पे हम क्या कर देते हैं, डब्ल्यू एच फैमिली को क्या कर देते हैं, एज ए कंजंक्शन यूज कर देते हैं। तो यहाँ पे जब ये एज ए कंजंक्शन यूज हो जाएगा तो इधर वाला सेंटेंस क्या हो जाएगा, असर्टिव में चला जाता है। तो इधर वाला सेंटेंस असर्टिव में है तो यहाँ पे डिड नहीं आएगा क्योंकि यहाँ पे वेयर एज ए कंजंक्शन में यूज है ना कि इंटेरोगेटिव। सो यहाँ पे ओनली वेयर आएगा, डिड नहीं आएगा। Okay, next, his answer was such which I expected. यहाँ पे किस पार्ट में एरर है? सो करेक्ट आंसर यहाँ पे हमारा क्या हो जाएगा, सी, सी पार्ट में ही एरर है। देख लेते हैं, जब ये आपका सच आता है ना, सच, तो सच का पेयर किससे बनता है, एज से बनता है। सच का पेयर किससे बनता है, एज। तो यहाँ पे सच आया हुआ है तो हमारा विच नहीं आएगा बल्कि इसकी जगह पे विच की जगह पे क्या आएगा, एज आएगा। ओके, सच का पेयर एज से बनता है। तो करेक्ट आंसर हमारा सी पार्ट में एरर था। नेक्स्ट, अगला क्वेश्चन है, beware the dog lest it not be bite you. इसमें किस पार्ट में एरर है? सो करेक्ट आंसर यहाँ पे हमारा यहाँ पे भी हो जाएगा बी पार्ट में एरर है। जब भी आपका लिस्ट आता है ना, लिस्ट बस इतना याद रखिए, लिस्ट प्लस शुड, तो वहाँ पे शुड का ही यूज होता है। तो यहाँ पे लिस्ट आया हुआ है तो डज का नहीं होगा, शुड का यूज होगा। Lest it should not bite you. Okay, तो लिस्ट जब भी आए लिट प्लस शुड याद रखिएगा। तो ये, ये एरर था यहाँ पे। अगला क्वेश्चन है, अब यहाँ से क्वेश्चन क्या है, कह रहा है which of the following sentences is not a passive voice. ये चारों में कौन सा पैसिव वॉइस नहीं है हमको बताना है, यानी कि आपका एक्टिव वॉइस होगा, अ, कौन सा पैसिव वॉइस, यानी कि तीन पैसिव वॉइस होगा, एक एक्टिव वॉइस होगा। हमको पहचानना है कि कौन सा इसमें पैसिव वॉइस नहीं है। तो देख लेते हैं इसमें कौन सा नहीं है। पहला क्या कह रहा है, पहला कह रहा है कि it can be done by you, ये ऑलरेडी पैसिव वॉइस में है, वर्ब की थर्ड फॉर्म भी है और बाय भी है। Good marks will be got by them, या ये भी आपका पैसिव वॉइस में है। सी कह रहा है she might raise this objection. अच्छा, डी कह रहा है the door may be open by him, may be भी आ गया, वर्ब की थर्ड फॉर्म बाय भी आ गया, ये भी आपका पैसिव वॉइस है। तीन पैसिव वॉइस में है, ये तीनों आपके पैसिव वॉइस में है। कौन सा नहीं पूछा है यहाँ पे, तो आपके सी पार्ट में एरर है। सी माइट, माइट दे दिया, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म दे दिया है, तो यही आपका ये पैसिव वॉइस में नहीं बल्कि एक्टिव वॉइस में है। ओके, अगला question, identify the active voice, यानी कि अब हमको एक्टिव, एक्टिव वॉइस का पहचानना इसमें कौन सी एक्टिव वॉइस है। तो देख लेते हैं। पहला कह रहा है my, my order must be ordered, must be है, ऑर्डर्ड है, बाय है, ये पैसिव वॉइस है, हमको एक्टिव वॉइस पहचानना है। It is time for to be taken, to be आ गया प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म आ गई, ये भी आपका क्या है, पैसिव वॉइस है, sorry. Who will forward your application, the motherland should be, should be plus verb की थर्ड फॉर्म, ये भी आपका पैसिव वॉइस है। कौन सा एक्टिव वॉइस है, तो आपके सी पार्ट में ही यहाँ पे सही है। Who will forward your application, ये आपका एक्टिव वॉइस में है। ओके, यहाँ पे पूछा भी था कि एक्टिव वॉइस हमको आइडेंटिफाई करना है। अगला क्वेश्चन है find out the active voice, इसमें भी हमको बताना है कि कौन सा एक्टिव वॉइस है। सो, यहाँ पे भी he is known to everybody, known to verb की थर्ड फॉर्म लगी हुई है, तो ये ऑलरेडी पैसिव वॉइस में है। थर्ड क्या कह रहा है, आई एम इंटरेस्टेड, एम लगा हुआ है और हेल्पिंग वर्ब प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म, ये भी पैसिव वॉइस में है। एम प्लस मतलब हेल्पिंग वर्ब प्लस वर्ब की थर्ड, ये भी पैसिव वॉइस में है। तो ये आपका तीनों पैसिव वॉइस में है। एक्टिव वॉइस में आपका सिर्फ बी है। एक्टिव वॉइस में क्या है आपका, ओनली बी है, योर हेल्थ वरीज में। Okay, next, Which of the following sentences is in passive voice, इसमें बताना है कि कौन सा पैसिव वॉइस है। पहला कह रहा है let him read a book, okay, ये एक्टिव वॉइस में है, पैसिव वॉइस में नहीं है। दूसरा कह रहा है always reach the school in time, ये भी आपका एक्टिव वॉइस में है। तीसरा कह रहा है please bring me a glass of water, ये भी एक्टिव वॉइस में है। चौथा कह रहा है let the salary be, be आ गया, वर्ब की थर्ड फॉर्म आ गई, लेट से स्टार्ट हुआ, ये आपका पैसिव वॉइस में है, लेट उसके बाद ऑब्जेक्ट बी प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म, यही आपका पैसिव वॉइस में है। ओके, तो करेक्ट आंसर यहाँ पे डी हो जाएगा। नेक्स्ट, यहाँ पे भी find out the passive voice, इसमें बताना है कि कौन सा पैसिव वॉइस में है। तो please bring me a glass of, ये आपका एक्टिव वॉइस में है। गिव सैलरी, ये भी आपका एक्टिव वॉइस में है। Always reach the school in time, ये भी आपका आ, क्या है, एक्ट, मतलब एक्टिव वॉइस में। पूछा है कि कौन सा पैसिव वॉइस में, ये तीनों एक्टिव वॉइस में है। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर हमारा डी हो जाएगा। It is requested, helping verb plus verb की third form, to let him, to let me sleep now, ये आपका पैसिव वॉइस में है। ओके, पैसिव वॉइस में हम कैसे पहचानते हैं, हेल्पिंग वर्ब प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म से पहचानते हैं, या तो बाई से पहचानेंगे। ओके, ज़्यादातर हम हेल्पिंग वर्ब और प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म से पहचानते हैं पैसिव वॉइस। अगला क्वेश्चन है पैसिव वॉइस इज, इसमें भी कह रहा है कि पैसिव वॉइस कौन सा है, तो टेल हिम टू लीव, ये तो एक्टिव वॉइस है, ये भी एक्टिव वॉइस है, हेल्पिंग वर्ब है प्लस मतलब वर्ब की थर्ड फॉर्म है बट बाय नहीं है, तो ये भी आपका एक्टिव वॉइस है क्योंकि ये परफेक्ट टेंस है। तीसरा कह रहा है योर हेल्थ वरीज मी, ये भी आपका एक्टिव वॉइस है। पैसिव वॉइस पूछा था तो डी इज करेक्ट here. यहाँ पे a reply had to be sent by main. Okay, so आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे ये ज़्यादा इजी क्वेश्चंस हैं, <clears throat> बस उतना ही फाइंड आउट करना है कि कौन सा पैसिव वॉइस है कौन सा एक्टिव वॉइस है, तो ये इजी क्वेश्चन है। Search out the passive voice, direct हम उसी पे क्वेश्चन आंसर पे ही चलते हैं, सभी को पता होगा ये एक्टिव वॉइस है, ये भी एक्टिव वॉइस है, ये ये भी एक्टिव है, तो पैसिव वॉइस आपका सी हो जाएगा। Good news is expected by us. Okay, next, the passive voice of Jack was forcing through the crowd. अब हमको क्या करना है, जैक इस सेंटेंस को हमको पैसिव वॉइस में कन्वर्ट करना है। Jack was forcing through the crowd, was लगा हुआ है, फोर्सिंग है, यानी कि यानी कि पास्ट कॉन्टिन्यूअस टेंस है, तो हेल्पिंग वर्ब बस इतना ही आना चाहिए, वॉज वर तो आएगा ही आएगा अकॉर्डिंग टू सब्जेक्ट। बस आपको बस ध्यान देना है कि इसमें बीइंग आना चाहिए, बीइंग देखते हैं कि इसमें बीइंग है। पहला कह रहा है Jack was being forced through the crowd, ठीक है, इसमें बीइंग आया है। तीसरा दूसरा कह रहा है द क्राउड वाज फोर्सिंग, ये तो गलत हो गया, इसमें बीइंग नहीं आया। तीसरा भी यही कह रहा है तो इसमें भी बीइंग नहीं, ये भी गलत हो गया। चौथा इसमें बीइंग है। अब हमको या तो पहला सही होगा या तो डी सही होगा। तो देख लेते हैं अब पैसिव वॉइस का रूल क्या है कि इस ऑब्जेक्ट से सब्जेक्ट बनाना है, सब्जेक्ट को ऑब्जेक्ट बनाना है। तो यहाँ पे जैक को ही बना दिया जो कि जैक से ही शुरुआत हुआ था, तो ये गलत हो गया। यहाँ पे हमको क्राउड को बना देना है सब्जेक्ट, वॉज बीइंग, वर्ब की थर्ड फॉर्म, और जैक को क्या बना देना है object. So D is correct here. Okay, passive voice of he wants to buy a book, इसमें आप इसको भी पैसिव वॉइस करना है। तो इसमें क्या आया है आपका नॉन फिनिट वर्ब आया। तो नॉन फिनिट वर्ब, वर्ब जो आपका आता है उसमें पैसिव वॉइस कैसे बनता है, उसका पैसिव वॉइस आपको कैसे बनाना है, बस इतना ध्यान दीजिए कि उसका पैसिव वॉइस आपको, ए, बस इसको क्या कर देना है, जब भी आपका नॉन फिनिट वर्ब आता है तो टू प्लस बी ये कर देना है, वर्ब की थर्ड फॉर्म। ओके, सो यहाँ पे करेक्ट आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा, पहला ही हो जाएगा, he wants a book to be bought, यहाँ पे टू बी प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म है। Okay, next, people say the fox is cunning, passive voice is, इसका पैसिव वॉइस करना है। सो यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा हमारा, बी हो जाएगा। The fox is, is said to be cunning. Okay, यहाँ पे भी आपका, यहाँ पे भी आपका कनिंग क्या है, ये एक जिरेंड है आया हुआ है, सो यहाँ पे टू बी कनिंग हो गया। अगला क्वेश्चन है, इजी है इसलिए ज़्यादा हम इसको समझेंगे नहीं। It was not expected by us that he would behave in such a way, active voice is. ये already it was not expected by us, ये ऑलरेडी पैसिव वॉइस में इसको एक्टिव वॉइस में करना है। तो अस को हम क्या बना देंगे, वी बना देंगे, और ये आपका पास्ट में है तो यानी कि इनडिफिनिट में आ जाएगा। तो वी डिड नॉट एक्सेप्ट का एक्सपे-, सॉरी एक्सपेक्टेड का क्या हो जाएगा, एक्सपेक्ट। तो पहला ही यहाँ पे यहाँ पे करेक्ट आंसर हमारा पहला ही हो जाएगा, we, we did not expect such behaviour of him. Okay, next, I shall be oblige to go, active voice. इसका हमको क्या करना है, ये ऑलरेडी पैसिव वॉइस में, इसमें भी क्या करना है हमको एक्टिव वॉइस में करना है। सो यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा, circumstances will oblige me to go. Okay, next, it is hard to satisfy everybody, मतलब दूसरों को संतुष्ट करना बहुत मुश्किल है। इसका क्या बनाना है, पैसिव वॉइस बनाना है। सो करेक्ट आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा, पहला ही हो जाएगा, it is hard for everybody to be satisfied. To satisfied है ना, यहाँ पे देखिए इन्फिनेटिव आ गया है टू सेटिस्फाई। तो जब भी आपका इन्फिनेटिव का एक्टिव वॉइस आता है ना, तो आपको बस क्या कर देना है, टू बी प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म। इतना जरूर ध्यान, ध्यान दीजिएगा, जिसमें आपका इन्फिनेटिव आता हो उसका पैसिव वॉइस जब बनता है। Okay, अगला क्वेश्चन है आइडेंटिफाई द एक्टिव वॉइस. इसमें हमको बताना है कि कौन सा एक्टिव वॉइस है। सो करेक्ट आंसर यहाँ पे हमारा क्या हो जाएगा, यहाँ पे after having been searched, having been लग गया वर्ब की थर्ड बाय द पुलिस, ये पैसिव वॉइस है। लेट इट बी, लेट लगा है बी प्लस वर्ब की थर्ड, ये भी पैसिव वॉइस है। You are advise to do, ये भी आपका क्या है, पैसिव वॉइस में है, आर एडवाइज्ड है। तो यहाँ पे पूछा कौन सा एक्टिव वॉइस में है, so A is correct here. After searching me the police set me free. ये इजी हो जाता है जो हम जब हमको फाइंड करने के लिए आता है कि कौन सा पैसिव वॉइस है, कौन सा एक्टिव वॉइस है, कौन सा नरेशन है, तो वो ज़्यादा इजी हो जाता है ना। इसमें भी बताना है कि कौन सा पैसिव वॉइस है, हम डायरेक्ट आंसर पे चलेंगे, ओके, क्योंकि बहुत ईजी है। सो करेक्ट आंसर यहाँ पे ए हो जाएगा, बी हो जाएगा। I expected the work to be finished in time, ये आपका क्या हो गया, एक मिनट सॉरी, यहाँ पे बी पार्ट में ही सही है आपका passive voice. Okay, I expected the work to be finished in time, मतलब टू बी वाला ही सही होगा। अगला क्वेश्चन है I found myself being laughed at by the boys, its active voice is. इस ये ऑलरेडी पैसिव वॉइस में है, इसका एक्टिव वॉइस हमको बताना है। तो यहाँ पे I found myself being laughed at by the boys, तो क्या हो जाएगा, I found the boys laughing at me. Okay, अगला क्वेश्चन है, नेक्स्ट देखते हैं। He likes people to call him sir, passive voice is. इसका पैसिव वॉइस करना है, he likes people to call him sir, तो यहाँ पे इसका पैसिव वॉइस क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर यहाँ पे हमारा हो जाएगा D, he likes to be called sir. Okay, यहाँ पे टू कॉल आया था तो टू बी कॉल्ड, और इस सर का सर ही रहेगा, करेक्ट आंसर यहाँ पे डी हो जाएगा। ओके, जब भी आपका इन्फिनेटिव आता है तो उसको इसी तरह आप बनाएंगे। अगला क्वेश्चन है I am help, I am to help you, passive voice is, यहाँ पे भी आपका आया हुआ है टू हेल्प, इसका भी क्या कर देना है, तो करेक्ट आंसर यहाँ पे हमारा क्या हो जाएगा, C, you are to be help by me. Okay, तो यहाँ पे भी आपका आ जाएगा यू आर टू बी, उसके बाद है आपकी वर्ब की थर्ड फॉर्म बाय मी। अगला क्वेश्चन है next, by what were you made happy, active voice. इसको क्या करना है, ऑलरेडी ये पैसिव वॉइस में है, इसको एक्टिव वॉइस में करना है। बाय वॉट है, है ना, वॉट जब भी आता है, वॉट से आपका क्वेश्चन आते हैं एक्टिव वॉइस, तो उसका पैसिव वॉइस बाय वॉट से बनता है। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, A, what made you happy. Next, This book is selling well, passive voice is, इसका पैसिव वॉइस करना है, this book is selling well. So correct answer यहाँ पे क्या हो जाएगा हमारा, B, this book is being sold well. तो यहाँ पे इज प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस में बस हमको इतना ही देखना है कि बीइंग लगा हुआ है कि नहीं, ये बीइंग लगा हुआ है तो ये आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। Okay, next, a rose smells sweet passive voice is, इसका हमको पैसिव वॉइस करना है। सो करेक्ट आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा, पहला ही है a rose is sweet when it is smelled, ये इस टाइप का बनेगा passive voice. Okay, so A is correct here. अगला है I know her passive voice. तो नो का जब भी आपका नो का आता है ना, नो, तो पैसिव वॉइस में आपका क्या हो जाता है, नोन टू हो जाता है, उसके साथ हम बाई नहीं लगाते हैं, क्या हो जाता है, नोन टू। तो जिसमें भी आपका नोन टू होगा वो आपका सही हो जाएगा। बाई है इसमें, ये गलत है, इसमें भी बाई है, ऐसे गलत है, इसमें भी नोन टू है, इसमें भी नोन टू है, बट ये आपका सिंपल प्रेजेंट की बात कर रहा है तो बीइंग की कोई बात ही नहीं हुई है क्योंकि सिंपल प्रेजेंट में इज आता है, कॉन्टिन्यूस में बीइंग आता है। ओके, तो यहाँ पे ए आपका सही हो जाएगा। Okay, next, the teacher made me stand passive voice is, इसको क्या, इसको क्या करना है, पैसिव वॉइस करना है, teacher made me stand. So correct answer यहाँ पे डी हो जाएगा क्योंकि इजी है, ज़्यादा एक्सप्लेन करने की ज़रूरत नहीं है। I was made to stand by the teacher. Okay, यहाँ पे मी को क्या बना दिया गया है, सब्जेक्ट, तो आई आ गया, और ये सिंपल पास्ट है, वॉज है, वर्ब की थर्ड फॉर्म है, टू स्टैंड, यहाँ पे स्टैंड आ गया है बाय द टीचर। ओके, यहाँ पे टू स्टैंड क्यों नहीं लगा था, वही वाला रूल है जो अभी हमने पढ़ा था कि जब भी आपका लेट आ जाए, बिड आ जाए, देन आ जाए, मेक आ जाए, सी आ जाए, वॉच आ जाए, तो इसके बाद हम कैसे वर्ब रखते हैं, बेयर इन्फिनिटिव। यहाँ पे देखिए स्टैंड आया हुआ है टू, बिना टू के, लेकिन जैसे ही पैसिव वॉइस में आया टू लग गया। Okay, next, I was heard to say so by my teacher active voices. ये ऑलरेडी आपका पैसिव वॉइस में, पैसिव वॉइस में है, इसको एक्टिव वॉइस में करना है। सो करेक्ट आंसर यहाँ पे सी हो जाएगा, my teacher heard me so say so. अगला क्वेश्चन है I am not satisfied with you active voice is, इसका एक्टिव वॉइस क्या है, एक चीज़ और है यहाँ पे कि सेटिस्फाइड के साथ क्या लगता है, प्रेपोजिशन विद लगता है। तो जब भी आपका सेटिस्फाइड आता है ना एक्टिव वॉइस में, तो उसके साथ भी हम बाई लगाएंगे बस, बट नहीं लगाते हैं बाई। सेटिस्फाइड के साथ हम क्या लगाते हैं, विद लगाते हैं। जिस, जिस तरह नोन के बाद हमको बाई नहीं टू लगाना रहता है। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा इसका, इसका हमको एक्टिव वॉइस बताना है। सो करेक्ट आंसर यहाँ पे हमारा हो जाएगा, करेक्ट आंसर यहाँ पे हमारा क्या हो जाएगा, C, you do not satisfy me. Okay, correct answer यहाँ पे सी हो जाएगा। Next, I am not interested in this case, active voice is. Interested के साथ भी इन लगता है प्रेपोजिशन। ओके, ये ऑलरेडी पैसिव वॉइस में है तो इसका भी एक्टिव वॉइस करना है। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, ए ही हो जाएगा। This case does not interest me. Okay, जब पैसिव वॉइस में आएगा तो इसके साथ इन लग जाएगा, interested in. Okay, next, which is not the passive voice. इसमें कह रहा है कि कौन सा पैसिव वॉइस नहीं है। तो the matter was looked into by bus, ये आपका पैसिव वॉइस में है। I have been astonished at his behaviour, let a letter be written, let a letter be written, ये भी पैसिव वॉइस में है। Let me do this work, यहाँ पे पूछ रहा है कि कौन सा पैसिव वॉइस में नहीं है। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा हमारा, डी ही हो जाएगा। Let me do this work, ये आपका पैसिव वॉइस में नहीं है। ये भी आपका पैसिव वॉइस में है। I have been लगा हुआ है एस्टोनिश, एस्टोनिश के साथ आपका एड प्रेपोजिशन आता है। ओके, सो उसमें बाय नहीं आता है, तो यहाँ पे करेक्ट आंसर डी हो जाएगा। Next, find out the correct sentence. इसमें भी हमको बताना है कि कौन सा करेक्ट सेंटेंस है। तो माई हेयर जब भी आपका आता है, आर नहीं आता है, ना ही हेयर्स आएंगे, हेयर ही आएगा। माई हेयर वर्ब भी नहीं आता है, तो माई हेयर इज़ ब्लैक। जब तक आपके हेयर आपके बाल में है वो अनकाउंटेबल नाउन है, तो उनके साथ हमेशा क्या लगता है, सिंगुलर वर्ब आती है। जब वही बाल आपके कट के ज़मीन पे आ जाते हैं तो वो आपका काउंटेबल हो जाता है वहाँ पे, तो वहाँ पे हम बता सकते हैं कि कितने बाल हैं। जैसे कोई दो बाल गिर गए, जैसे चाय में गिर गया दो बाल, तो वहाँ पे हम बता सकते हैं कि यहाँ पे दो बाल गिरे हैं, तो वहाँ पे ये प्लूरल बन जाता है क्योंकि हम उसको काउंट कर सकते हैं। तो यहाँ पे माई हेयर इज़ ब्लैक की बात हुई है, मेरे जो बाल हैं वो काले हैं, सो यहाँ पे सिंगुलर वर्ब आएगी। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। Find out the correct sentence. इसमें बताना है कि कौन सा करेक्ट सेंटेंस है। तो यहाँ पे आपका what kind of man are you, या what a kind of man are you, या what kind of man is you, कि what a kind of a man are you. तो यहाँ पे हम कौन सा सेंटेंस करेक्ट है, सो करेक्ट आंसर यहाँ पे ए हो जाएगा, what kind of man are you. Okay, अगला क्वेश्चन है, she has been living here dash the death of her mother. अब ये आपका प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस है, उसमें आपका टाइम दिया रहता है कि वह अपने वह वह यहाँ रह रही है कब से, अपनी माँ के डेथ से। सो यहाँ पे निश्चित समय दिया हुआ है, सो करेक्ट आंसर यहाँ पे सिंस हो जाएगा। हम क्या फील करेंगे, फॉर या सिंस फील करना है हमको, तो हम सिंस करेंगे क्योंकि ये निश्चित समय बता दिया है कि कब से वो रह रही है, अपनी माँ के डेथ से ही रह रही है, तो यहाँ पे सिंस लग जाएगा। Okay, next, Can a women live dash soul is dead. तो यहाँ पे हमको एक, अ, रिलेटिव प्रोनाउन की ज़रूरत है, क्या आना चाहिए, हुज की होम या विच या वेयर। विच के बाद हम हमेशा क्या यूज करते हैं, हेल्पिंग वर्ब, ठीक है। विच के बाद क्या आना चाहिए, हेल्पिंग वर्ब आता है। वेयर के बाद आपका, वेयर के बाद आपका क्या आता है, सब्जेक्ट आता है। वेयर के बाद भी आपका हेल्पिंग वर्ब ही आता है। ओके, होम, अ, होम के बाद, होम के बाद क्या आता है, इस होम के बाद भी आपका क्या आता है, हेल्पिंग वर्ब आता है। बट यहाँ पे शोल है, यहाँ पे कोई हेल्पिंग वर्ब नहीं है जो हम ये होम लगा दें। यहाँ पे आपका शोल है, यानी कि एक नाउन है जिसको एक एडजेक्टिव की ज़रूरत है, तो यहाँ पे एक एडजेक्टिव आना चाहिए। तो करेक्ट आंसर यहाँ पे हुज ही है, जो एक नाउन से पहले आता है हुज। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर ये हो जाएगा whose. Can a women live whose soul is dead. तो हुज क्या हो जाएगा यहाँ पे, एडजेक्टिव हो जाएगा, सोल यहाँ पे नाउन है। ओके, अगला क्वेश्चन है टिक द करेक्ट इन्फिनेटिव। हमको इसमें करेक्ट इन्फिनेटिव पे टिक करना है। तो इन्फिनेटिव यही है, टू प्लस वर्ब की फर्स्ट। तो यहाँ पे इन्फिनेटिव कौन सा है, सेइंग प्रेयर तो होगा नहीं, ना ही प्रेइंग टू, ना ही बीइंग। यहाँ पे टू प्लस वर्ब की फर्स्ट टू प्रे ही है, तो यही हमारा करेक्ट इन्फिनेटिव है। So B is correct here. Okay, <coughs> next आगे चलते हैं। She often goes to the cinema, what is the underline word. ये जो ऑफन है ये क्या है, एडवर्ब, एडवर्ब ऑफ टाइम की डिग्री, फ्रिक्वेंसी या मैनर। <clears throat> वह अक्सर क्या करता है, सिनेमा जाता है। <clears throat> तो यहाँ पे क्या हो रहा है कि बारंबारता की बात हो रही है, है ना। तो करेक्ट आंसर यहाँ पे सी हो जाएगा, एडवर्ब ऑफ फ्रीक्वेंसी की बात हो रही है। फ्रीक्वेंसी क्या करता है, मतलब बारंबारता, बार बार जाने की बात करता है। सो करेक्ट आंसर यहाँ पे सी हो जाएगा, adverb of frequency. Okay, next, she barely left the room when the roof fell in. यहाँ पे बताया कि बेयरली क्या है, तो वो लगभग कमरा छोड़ ही दिया था जब रू-, जब रूफ गिरने वाली थी, यानी कि जो छत है वो गिरने वाली थी, वो लगभग छोड़ने, छोड़ ही दिया था। तो यहाँ पे बेयरली क्या है, कौन सा एडवर्ब है, टाइम की, डिग्री की, फ्रीक्वेंसी की, मैनर। मैनर की तो कोई बात नहीं हो रही है, ना ही फ्रीक्वेंसी की बात हो रही है, ना ही यहाँ पे टाइम की बात हो रही है। तो है क्या यहाँ पे करेक्ट आंसर, यहाँ पे डिग्री की बात हो रही है, लगभग की बात हो रही है। ओके, एडवर्ब ऑफ डिग्री है। सो करेक्ट आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा आपका, बी हो जाएगा। Okay, next, indicate the underline word which is, which, which is the correct adverbial qualification. हमको यहाँ पे बताना है कौन सा एडवर्बियल क्वालिफिकेशन है जिस पे अंडरलाइन किया गया है जो वर्ड पे। तो यहाँ पे देख लेते हैं जो फ्लेम्स है ये नाउन पे किया गया है, तो ये नाउन है, एडवर्बियल क्वालिफिकेशन नहीं है। यहाँ पे आर्टिकल पे किया गया है और ये आपका वर्ब पे किया गया तो ये भी नहीं है। आपका पहला ही सही हो जाएगा, द फ्लेम्स स्प्रेड। स्प्रेड क्या है, वर्ब। एवरीवेयर, ये क्या है, एक एडवर्बियल क्वालिफिकेशन है।
So A is correct here. Okay, next, she slept soundly, identify the nature और द अंडरलाइन वर्ब। ये जो स्लेप्ट है ये क्या है, ट्रांजिटिव वर्ब के इंट्रांजिटिव, रेगुलर या वर्ब ऑफ कंप्लीट प्रेडिकेशन। तो स्लेप्ट साउंडली, वह गहरी नींद में सोई थी या सोई, तो यहाँ पे एक कंप्लीट सेंस निकाल रहा है, कंप्लीट मीनिंग दे रहा है अपना। तो जो, जो वर्ब अपनी कंप्लीट मीनिंग देता है वो क्या कहलाता है, इंट्रांजिटिव वर्ब, जिसको एक ऑब्जेक्ट की रिक्वायरमेंट नहीं होती है। सो करेक्ट आंसर यहाँ पे बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है <clears throat> tick the correct auxiliary to indicate discontinue habit. मतलब उस करेक्ट ऑक्सिलरी पर टिक करो जो इंडिकेट करता हो डिसकंटिन्यूड हैबिट को। है, एक हैबिट को डिसकंटिन्यू क्या करता है, इंडिकेट करता है। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर हमारा क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा। There use to be a house there, वहाँ एक घर हुआ करता था। तो ये आपके यूज टू जो होता है ना, ये हैबिट को ही इंडिकेट करता है। Okay, next, he is repairing his car with a view dash it. यहाँ पे हमको क्या करना है, फिल करना है। सो करेक्ट आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा हमारा, बी हो जाएगा, to selling. He is repairing his car with a view to selling it. वो अपनी कार रिपेयर कर रहा है सेलिंग करने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, fill in the blanks with a suitable word. She took offence the abusive language used by him. तो वह उसके द्वारा यूज किया गया है एक अब्यूसिव लैंग्वेज। ये क्या है, तो यहाँ पे ऑफेंस के साथ हम क्या लगाते हैं, करेक्ट आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा हमारा, प्रीपोजिशन फिल करना है। सो करेक्ट आंसर यहाँ पे हमारा हो जाएगा डी, एट। ऑफेंस एट होता है। Next, choose the correct words to fill the blanks. Meena is not as dash as her cousin. तो आपका जब भी एज प्लस एज आता है ना, एज प्लस एज, तो बीच में आपका पॉजिटिव डिग्री आता है। क्या आता है, एज एज के बीच में आपका पॉजिटिव डिग्री आता है। तो यहाँ पे भी एज आया, यहाँ पे भी एज आया, तो हमको फिल क्या करना है बीच में, पॉजिटिव डिग्री। तो पॉजिटिव क्लेवरेज तो है नहीं, ये आपका सुपरलेटिव है, ये दोनों होगा नहीं। करेक्ट आंसर यहाँ पे क्लीवर हो जाएगा। क्लेवर मिस होता है चालाक, ये एक पॉजिटिव डिग्री है। यहाँ पे हम क्या फिल करेंगे, क्लेवर। अगला क्वेश्चन है, क्या कह रहा है कि which is the best alternative to complete the sentence. सबसे अच्छा अल्टरनेटिव क्या है सेंटेंस को कंप्लीट करने का। सो करेक्ट आंसर यहाँ पे ए हो जाएगा, the course of action will be prejudicial. तो क्या हो जाएगा, in, in the interest of our country, पहला ही हो जाएगा, इस सेंटेंस का पूरा कंप्लीट हो गया। Next, fill in the blank and dash boy was accused. तो यहाँ पे हमको क्या फिल करना है, नीदर ईच वन या एक्सीलेंट। तो यहाँ पे हमको करेक्ट आंसर यहाँ पे ईच हो जाएगा। ईच आपका, अ, टू के लिए भी आता है, मोर देन टू के लिए भी आता है, तो यहाँ पे हम ईच के लिए ईच पे ही जाएंगे। ओके, सो करेक्ट आंसर यहाँ पे हमारा क्या हो जाएगा, ईच।
नेक्स्ट है he is an author and publisher, वह एक ऑथर और पब्लिशर भी है। भी का बात आ रही है तो correct choice to fill in the blank, यहाँ पे हम क्या रखेंगे, करेक्ट आंसर यहाँ पे टू हो जाएगा। टू क्या करता है, टू भी की भी मीनिंग निकालता है, मतलब वह एक ऑथर और पब्लिशर भी है। ठीक है, next fill in the blank with suitable word, यहाँ पे भी हमको फिल करना है। I am badly in need, मतलब नीड, तो करेक्ट आंसर यहाँ पे हो जाएगा of money. I am badly in need of money. Okay, next है अगला question, when he heard the news dash he wrote to me, जब उसने खबर सुनी उसने क्या किया, मुझे पत्र लिखा। ऑलरेडी यहाँ पे कॉमा लगा हुआ है तो यहाँ पे डी हो जाएगा, नो वर्ड इज रिक्वायर्ड, यहाँ पे किसी भी वर्ड की रिक्वायर्ड नहीं है, ये सेंटेंस कंप्लीटली राइट है। When he heard the news, जब उसने खबर सुना तब उसने मुझे लिखा, यहाँ पे ऑलरेडी कॉमा है तो व्हेन के बाद आपका क्या आता है, कॉमा ही आता है। नेक्स्ट है he had scarcely slept dash his friend came, आपका बेयरली हो गया, स्कार्सली हो गया, बेयरली हो गया। आपका जब भी आता है स्कार्सली या बेयरली, हार्डली, हार्डली आ गया, स्कार्सली आ गया, बेयरली आ गया, तो इनका पेयर किससे बनता है, व्हेन से बनता है। तो यहाँ पे भी स्कार्सली आया है तो यहाँ पे फिल क्या होगा आपका, करेक्ट आंसर यहाँ पे हमारा क्या हो जाएगा, सी, व्हेन। बस इतना याद रखिए, हार्डली हो गया, बेयरली हो गया या स्कार्सली हो गया, उसका पेयर व्हेन से ही बनता है। Okay, next, no sooner did he see the police dash he ran away. No sooner आ गया, हम कितनी बार पढ़े हैं कि जब भी आपका नो सूनर आता है, नो सूनर में बस दो ही चीज़ देखना है, नो सूनर के बाद हेल्पिंग वर्ब है कि नहीं है, ओके, हेल्पिंग वर्ब है कि नहीं है, और दूसरा इसका पेयर देखना है कि इसका पेयर किससे बनता है, then से बनता है। तो कहीं कहीं कभी कभी ये क्वेश्चन देता तो है लेकिन व्हेन लगा देगा, या फिर इसका हेल्पिंग वर्ब ही गायब कर देगा, या फिर हेल्पिंग वर्ब भी देगा। और भी ध्यान रखिएगा, हेल्पिंग वर्ब डिड दे देगा, डिड में वर्ब की फर्स्ट फॉर्म नहीं लगाया रहेगा तो वर्ब की थर्ड फॉर्म लगा देगा, तो आप वहाँ पे भी कंफ्यूज हो सकते हैं, क्या पता यही हो जाए, डिड भी दे देता है, हैड भी दे देता है, तो हम क्या कंफ्यूज हो जाते हैं कि डिड पे ही लगा देते हैं, यहाँ पे भी तो हेल्पिंग वर्ब दिया गया, बट यहाँ पे वर्ब को क्या कर देता है, यहाँ पे वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आती है जब भी डिड लगा रहता है। तो इतना ज़रूर ध्यान दीजिएगा, जब भी नो सूनर आए तो नो सूनर के बाद हेल्पिंग वर्ब, उसका पेयर then, और जब डिड जिसमें लगा रहा है ना उसकी वर्ब को ज़रूर देखिएगा कौन सी फॉर्म में है वो। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा हमारा, नो सूनर डिड लगा हुआ है, देखिए यहाँ पे नो सूनर है, डिड भी है और प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म भी है, यहाँ पे क्या कर देगा, सीन कर देगा, ऐसे ही कर देगा, सीन कर देगा। ओके, तो यहाँ पे करेक्ट आंसर then हो जाएगा हमारा, यहाँ पे then का पेयर बनता है। Okay, अगला क्वेश्चन है, he as well as I guilty. तो यहाँ पे एज वेल एज की बात कर रहा है, तो ये वो सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट का क्वेश्चन है। जब भी आपका एज वेल एज आ जाए, टुगेदर आ जाए, टुगेदर विद आ जाए, विद आ जाए, अलोंग विद आ जाए, और इन एडिशन टू आ जाए, लाइक आ जाए, लाइक आ जाए, अनलाइक आ जाए, बिसाइड्स आ जाए, ये सारे वर्ड्स अगर आपके आते हैं ना, ये दो नाउन के बीच में आते हैं। जैसे यहाँ पे दो नाउन या दो सब्जेक्ट के बीच में आते हैं, और जब ये दोनों सब, दोनों सब्जेक्ट के बीच में आते हैं तो हमेशा हम क्या रखते हैं, पहले वाले सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग आप अपनी वर्ब रखते हैं। तो यहाँ पे एज वेल एज आया हुआ है, दो सब्जेक्ट के बीच में आया, तो यहाँ पे पहले वाला सब्जेक्ट क्या है हमारा, ही है, तो इसके अकॉर्डिंग हम यहाँ पे अपनी वर्ब रखेंगे। तो क्या रखेंगे, ही इसके साथ क्या आता है, ही जाता है। तो यहाँ पे he as well as is guilty. Okay, and last question है आज का, the military dash called out. Military called out, यहाँ पे करें, यहाँ पे ऑलरेडी पैसिव वॉइस में है, तो करेक्ट आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा आपका, बी हो जाएगा, वर। क्या हो जाएगा, were. The military dash, sorry, the military were called out. तो स्टूडेंट्स ये थे sixty, I think sixty two question किए हैं हम। ओके, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आपको कैसे लगे ग्रामर के क्वेश्चन? हाँ, थोड़ा इजी थे आपके, एक्टिव पैसिव इजी थे, लेकिन वो भी तो एग्जाम में आते ही है ना, एक्टिव पैसिव भी ज़रूरी है, चाहे इजी क्वेश्चन हो या टफ क्वेश्चन हो, हमको पढ़ना तो सभी है, है ना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। ओके, अपना फीडबैक ज़रूर दीजिएगा। अगर चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Okay, thank you, thank you for watching.